दोस्तों आज मैं आपको रिव्यू दिखाने वाला हूं CX300 जो कि Antec का Cabinet है और ये जिस प्राइस पॉइंट पर आता है मार्केट में, इस प्राइस पॉइंट पर शायद ही कोई दूसरा Cabinet आपको इस तरीके की लुक ऑफर कर पाएगा। सबसे पहले बात करते हैं इसमें मदरबोर्ड कौन से सपोर्ट होंगे। तो इसमें इस बार दो ही टाइप का मदरबोर्ड लगेगा, एक माइक्रो ATX और मिनी ITX तक का मदरबोर्ड लगेगा। ATX motherboard इसमें सपोर्ट नहीं करता है, वेबसाइट पर भी क्लियर मेंशन किया है ब्रांड ने। बाकी यहाँ पर अगर मैं टेम्पर ग्लास की बात करूँ तो इसमें दोनों ही साइड आपको टेम्पर ग्लास देखने मिलते हैं, जो कि 4 mm के टेम्पर ग्लास है, ठीक ठाक इनकी साइजेस है टेम्पर ग्लास की। इसमें मैक्स जो एयर कूलर है वो 170 mm तक का आप इसमें लगा सकते हो, बड़े से बड़ा एयर कूलर भी फिट हो जाता है। अगर आगे मैं बात करूँ इसमें और भी कई सारी चीज़ें ऐसी है, जैसे कि इसमें GPU length जो दिया गया है इस बार 420 mm का दिया गया है, मतलब बड़े से बड़े ग्राफिक कार्ड आप इसमें डाल सकते हो। अभी देखो 4 mm का इसमें जो टेम्पर ग्लास मिलता है आपको दोनों ही टेम्पर ग्लास सेम साइज के मिल जाते हैं। बाकी जो इसमें फैन लगी हुई है वो 120 mm की फिक्स RGB fan है, मतलब टोटल तीन फैन आपको देखने मिलेगी। इसको निकाल कर आप इसके जगह पर कोई दूसरा फैन भी फिट कर सकते हो, या फिर यहाँ पर रेडिएटर वगैरह भी आप लगा सकते हो। जो साइड वाले फैन थे वहां पर 240 mm तक का रेडिएटर लगा सकते हो। बैक साइड में भी आपको एक फैन देखने मिल जाएगा। अगर आप बजट बिल बना रहे हो तो ये केस आपके लिए परफेक्ट है। ऊपर की साइड में आपको अगेन इसमें एक मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर देखने मिलता है और यहाँ पर ऊपर जो डस्ट फिल्टर है इसको निकाल कर आप क्लीन वगैरह कर सकते हो। डिसेंट Cabinet में आपको डस्ट फिल्टर देखने मिलता है। बाकी यहाँ पर जो ऊपर की साइड की आईओ पोर्ट्स की बात करें तो दो USB 2.0, एक 3.0, बाद में जो बेसिक कनेक्टर होता है वो सब दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो फैन लगाने के लिए एक ट्रे भी मिलता है, इस पर आप हार्ड ड्राइव वगैरह भी माउंट कर सकते हो ईजिली। यहाँ पर SMPS shroud के ऊपर भी आप 120 mm के दो फैन लगा सकते हो। टोटल देखो इस Cabinet में 9 फैन सपोर्ट करते हैं। आप किसी भी तरीके का फैन इंस्टॉल कर सकते हो जो कि 120 mm के साइज में होने चाहिए। टॉप पर आप मैक्स टू मैक्स 360 mm का लिक्विड कूलर यानी कि रेडिएटर को फिट कर सकते हो, या फिर 120 mm के तीन फैन को बहुत ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। बैक साइड में आप देख रहे हो फ्रेश एयर इंटेक करने के लिए और थ्रो करने के लिए दोनों के लिए यहाँ पर प्रॉपर मैश बनाकर दिया गया है कंपनी की तरफ से। और यहाँ पर मैश देखोगे तो ज़्यादा फाइन नहीं किया है ताकि एयर जो है प्रॉपर तरीके से बाहर निकल पाए चेसी के। बैक साइड से इसका डिज़ाइन देख सकते हो आप, नॉर्मल बेसिक जैसा Cabinet में आता था वैसा ही इसमें बेसिक डिज़ाइन है। बैक साइड का पैनल ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो केबल राउटिंग के लिए 24 mm का 27 mm तक का आपको केबल राउटिंग के लिए स्पेस दिया गया है। पावर सप्लाई भी आप अच्छी खासी इसमें पावर सप्लाई लगा सकते हो, 1250 वाट की भी फिट हो जाती है। नीचे की साइड देखोगे तो अगेन जैसा ऊपर टॉप पे आपको डस्ट फिल्टर देखने मिलता है, नीचे भी आपको सेम डस्ट फिल्टर देखने मिलेगा। आप इसे भी निकाल कर क्लीन कर सकते हो। और इस बार एयर इंटेक करने के लिए देख सकते हो आपने कितने सारे कैबिनेट्स में इसमें पोर्ट्स बनाए गए हैं एयर इंटेक करने के लिए और एयर को बाहर निकालने के लिए। ओवरऑल देखो एयर फ्लो के मामले में Cabinet मैं कहूँगा डिसेंट है प्राइस के हिसाब से। बाकी इसमें फीट्स देख सकते हो, इसकी फीट्स कितनी अच्छी है और Cabinet में अच्छी खासी हाइट मेंटेन करके रखेगा। बाकी ओवरऑल ये Cabinet आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको किसी और Cabinet के ऊपर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए देखते रहिए M Machine build.